अस्सलाम कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज मैं बना रही हूँ बिरयानी, झटपट बिरयानी बनाने की रेसिपी बताऊँगी। सबसे पहले हमने प्याज को फ्राई कर लिया है और उसमें हम chiken ऐड करके उसको फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने लेग पीस यूज़ किए हैं, आप कोई भी chiken यूज़ कर सकते हो। उसके बाद मैंने टमाटर ऐड किए और टमाटर ऐड करने के साथ ही मैंने नेशनल का biryani masala ऐड कर दिया है। हम जल्दी जल्दी क्विक बिरयानी बना रहे हैं तो मैं इसमें डब्बे का मसाला यूज़ कर रही हूँ और उसके साथ ही मैं इसमें आलू भी ऐड कर दूँगी। और मतलब टमाटर भी कच्चे कच्चे होंगे तो मैं इसमें आलू भी ऐड कर दूँगी और इसको दम पे रख दूँगी कि वो पानी अपना छोड़े और आलू गल जाए। ठीक है, जब आलू गल जाएंगे तो इसमें हम ये बादियान के फूल भी कहते हैं, बिरयानी के फूल भी कहते हैं, ये इसमें ऐड कर लूँगी तीन अदद। और इसके बाद हम मसाले को अच्छी तरह भून लेंगे। देखिए हम हमारा मसाला तकरीबन भुन गया है और दूसरी तरफ हम चावल को बॉईल करने रख देंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है बिरयानी बनाने की। चावल बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। चावल आप बहुत एहतियात से बॉईल कीजिए, क्योंकि अगर आपके चावल से बॉयल नहीं हुआ हुआ तो आपकी सारी बिरयानी ख़राब हो जाती है। तो जब देखिएगा चावल एक करने रह जाए, मतलब पूरी तरह से ना टूटे और उसके दो टुकड़े या तीन टुकड़े हो रहे हों, तो फिर आप उसको बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होना चाहिए चावल। ये देखिए मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। मैंने इसमें हरी मिर्चें भी ऐड कर दी हैं और हमारा मसाला बिल्कुल भुन गया है, ऑयल बाहर आ गया है। ठीक है, अब हमने चावल बॉयल कर लिए। देखें चावल किस तरह है, मेरे बहुत गले हुए चावल नहीं रखती बिरयानी के। इसके बाद मैं इसमें तेल लगा दूँगी। अब चावल पहले ऐड कर लो, फिर उसके ऊपर मसाला, फिर उसके ऊपर चावल, फिर उसके ऊपर जर्दे का रंग और imlli और धनिया पुदीना डालना चाहें वो डाल दें और इसके ऊपर जी आलू बुखारे और फिर इसके ऊपर दम लगा के रख दें। देखिए दम आ गया है पंद्रह बीस मिनट के लिए। तो ये देखिए मैंने दम से हटाया तो बिरयानी का ये कलर आया। अभी मैंने इसको मिक्स नहीं किया। मिक्स करने के बाद जब मैंने प्लेट में निकाली है तो ये देखिए बिरयानी का ये कलर है। आप इसको रायते के साथ खाएं, सलाद के साथ खाएं, मतलब बहुत ही यमी बिरयानी बनी थी। और मैंने ये छोटी छोटी सलाद बना के इस तरह इसको खाया तो सबको बहुत अच्छी लगी थी। आप भी इस रेसिपी से ट्राई कीजिएगा, बहुत ही झटपट बिरयानी तैयार हो जाती है, बहुत ही यमी, बहुत ही ज़बरदस्त है। आप लोग को अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसको ट्राई कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा ताकि आपको इस तरह की नई वीडियो मिलती रहें और मैं आपको और भी बहुत सी नई नई रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। Thank you, अल्लाह हाफ़िज़।